दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, बीते शुक्रवार यानी कि 11 अगस्त को सिनेमाघरों में बॉलीवुड के दो बड़े सुपरस्टारों की दो बड़ी फिल्में एक साथ रिलीज हुई थी। एक तरफ थी बॉलीवुड के खिलाड़ी Akshay kumar की फिल्म ओ माय गॉड 2, जिससे Akshay kumar और Akshay kumar के फैंस को बहुत ज्यादा उम्मीदें थी और ठीक वैसा ही हुआ, क्योंकि Akshay kumar ने एक बार फिर से बॉलीवुड में वापसी कर ली है, क्योंकि ओ माय गॉड 2 इतनी शानदार फिल्म है, ये ऑडियंस को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है और यही वजह है कि फिल्म Box Office पर ताबड़तोड़ कलेक्शन कर रही है। इससे पहले Akshay kumar की Box Office पर लगातार फ्लॉप और डिसास्टर हो रही थी। बच्चन पांडे हो, रक्षाबंधन हो, राम सेतु हो या फिर सेल्फी हो, हर किसी फिल्म ने इतना ज्यादा निराश किया था कि Akshay kumar के फैंस तो Akshay kumar से नाराज ही हो गए थे। लेकिन एक बार कहीं ना कहीं Akshay kumar ने सोचा कि क्यों ना एक अच्छी फिल्म में काम किया जाए और Akshay kumar ने वाकई जिस फिल्म पे सालों से काम चल रहा था वो एक शानदार फिल्म बना के दी है जो ऑडियंस को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है। तो ओ my God 2 box office पर अच्छा परफॉर्म कर रही है। फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में लगभग चौथा दिन चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ है बॉलीवुड के सबसे बड़े एक्शन हीरो Sunny Deol की फिल्म Gadar 2, जिसने Box Office पर गदर मचा रखा है। दिल्ली एनसीआर हो चाहे मुंबई, पंजाब हो या बिहार, उत्तर प्रदेश हो या मध्य प्रदेश, हर प्रदेश में हर शहर में Gadar 2 ने तहलका मचा दिया है, क्योंकि फिल्म इतनी तगड़ी कमाई कर रही है कि पठान हो, केजीएफ चैप्टर 2 हो, बाहुबली 2 हो, चाहे दंगल 2 हो, हर किसी फिल्म को पीछे छोड़ दिया यहां पे Gadar 2 ने, क्योंकि Gadar 2 Box Office पर वो तूफान मचा रही है जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में चौथा दिन चल रहा है और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Gadar 2 और ओ माय गॉड 2, ये दोनों फिल्में अपने पहले चार दिनों में टोटल कितनी कितनी कमाई करने में कामयाब हो चुकी है, ओवरसीज से इन फिल्मों का कितना कलेक्शन रहा, कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में फिल्म कितनी कितनी कमाई कर चुकी है, फिल्में Box Office पर हिट रही या फिर फ्लॉप, इन फिल्मों का बजट कितना है। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप Akshay kumar और Sunny Deol को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर सबसे पहले बात करें फिल्म ओ माय गॉड 2 की, तो अमित राय के डायरेक्शन में यह फिल्म बनी थी जिसका बजट लगभग 150 करोड़ रुपए का है। हालांकि फिल्म का बजट ऑफिशियली नहीं है, हो सकता है कि फिल्म का बजट कम भी हो, लेकिन इतना बताया जा रहा है। फिल्म को प्रोड्यूस किया है विपुल दत्त शाह और अरुणा भाटिया ने। फिल्म में हमें Akshay kumar के साथ पंकज त्रिपाठी और यामी गौतम अहम किरदार में नजर आ रहे। लेकिन फिल्म की जितनी तारीफें करी जाए कम है। पहले दिन से इस फिल्म को बहुत ज्यादा पॉजिटिविटी मिली है। जब से ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई है ऑडियंस इस फिल्म की तारीफें करते करते नहीं थक रही है और यही वजह है कि फिल्म Box Office पर एक अच्छी कमाई करने में कामयाब हुई है। अब दोस्तों अगर मैं बात करूं फिल्म के Box Office Collection की, तो ओ माय गॉड 2 ने अपने पहले दिन जहां 10 करोड़ 26 लाख रुपए इंडिया से नेट कमाए थे, तो वहीं फिल्म का इंडिया के अंदर दूसरे दिन का कलेक्शन रहा था 15 करोड़ 30 लाख रुपए का। और यही वजह होती है पॉजिटिविटी की कि अगर फिल्म अच्छी हो तो पहले दिन अगर कम भी कलेक्शन करे तो दूसरे दिन कलेक्शन में उछाल आ ही जाता है। और तीसरे दिन संडे को फिल्म के कलेक्शन में और भी ज्यादा अच्छा उछाल हुआ। फिल्म ने कमाए पूरे इंडिया से संडे के दिन 18 करोड़ रुपए। और जबकि बॉलीवुड के सबसे बड़े एक्शन हीरो Sunny Deol की फिल्म Gadar 2 पूरे हिंदुस्तान के अंदर छाई हुई है, बावजूद इसके Akshay kumar की फिल्म Box Office पर तूफान मचा रही है। तो तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन 18 करोड़ रुपए का रहा और अपने पहले तीन दिनों में ही फिल्म ओ माय गॉड 2 ने 43 यानी कि 43 करोड़ छप्पन लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली है। तो वही फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन चौसठ करोड़ रुपए हो चुका है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं चौथे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज की जो एडवांस हुई थी वो साढ़े तीन करोड़ रुपए से ज्यादा की हुई है। तो फिल्म आज भी अपने चौथे दिन दस करोड़ रुपए पूरे इंडिया से नेट कमा रही है। तो फिल्म का जो टोटल Box Office Collection है वो तिरपन करोड़ छप्पन लाख रुपए इंडिया से नेट हो रहा है और वही फिल्म पूरे वर्ल्ड में अस्सी करोड़ रुपए कमा रही है। अब दोस्तों वजह इसकी यह है, फिल्म को पॉजिटिविटी मिली है यानी कि शानदार फिल्म है। तो आप लिख लीजिए फिल्म लंबा चलने वाली है और फिल्म Box Office पर सुपरहिट होने वाली है। लेकिन अब दोस्तों यहां पे बात करेंगे Gadar 2 की। Gadar 2 ने जिस तरह से तारीफें बटोरी है, इतिहास को एक बार फिर से दोहराया है, नाइंटीज़ का दौर एक बार फिर से हमें देखने को मिला है। साल 2001 में Gadar 2 गदर एक प्रेम कथा के लिए जो प्यार हमें देखने को मिला था वो एक बार फिर से देखने को मिला है। तो वाकई शानदार Sunny Deol की फिल्म Gadar 2 ने वो इतिहास सिनेमाघरों में रच दिया है जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था। अगर मैं बात करूं फिल्म के Box Office Collection की, तो अपने पहले तीन दिनों में जिस तरह से Box Office पर परफॉर्मेंस दिखाई Gadar 2 ने, वो देखने लायक और काबिल तारीफ थी। कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि पठान, के जी एफ चैप्टर 2 और बाहुबली 2 जैसी फिल्मों के रिकॉर्ड टूटने वाले, और Gadar 2 ने ये करके दिखाया। इन सभी फिल्मों को पीछे छोड़ती हुई नजर आ रही है अपने तीसरे दिन Gadar 2। अब अगर मैं बात करूं फिल्म Gadar 2 के Box Office Collection की, तो उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि Gadar 2 का बजट लगभग 100 करोड़ रुपए का है। हालांकि ऑफिशियली नहीं है, लेकिन फिल्म के मेकर्स ने कहा है कि फिल्म को बनाने में और फिल्म के प्रमोशन में लगभग 100 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। उसके अलावा फिल्म में हमें Sunny Deol के साथ अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा नजर आए। फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया है अनिल शर्मा ने। फिल्म के अगर Box Office Collection की बात करें तो पहले दिन फिल्म का जो कलेक्शन था वो 40 करोड़ 10 लाख रुपए इंडिया से नेट हुआ था। उसके बाद दूसरे दिन के कलेक्शन में हमें बेहतरीन उछाल देखने को मिला। फिल्म ने कमाए 43 करोड़ 8 लाख रुपए और तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन रहा लगभग बावन करोड़ रुपए का। तो अपने पहले तीन दिनों में Gadar 2 135 करोड़ 18 लाख रुपए इंडिया से नेट कर चुकी थी। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए हो चुका था। ओवरसीज से फिल्म ने कमा ली है लगभग 17 करोड़ रुपए और कुल मिला के पूरे वर्ल्ड में अपने पहले तीन दिनों में फिल्म Gadar 2 175 करोड़ रुपए कर चुकी है। बात करूं मैं चौथे दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज हैरान कर देने वाला कलेक्शन फिल्म Gadar 2 कर रही है, क्योंकि आज वर्किंग डे है यानी कि कोई भी छुट्टी का दिन नहीं है। तो यहां पे बत्तीस करोड़ रुपए अपने चौथे दिन फिल्म Gadar 2 कर रही है, जो कि काफी बड़ा रिकॉर्ड होगा वर्किंग डे पर। कोई भी बड़े बड़े सुपरस्टारों की फिल्म ऐसा नहीं कर पाती जो Gadar 2 करके दिखा रही है। तो चौथे दिन बत्तीस करोड़ रुपए, तो फिल्म का जो टोटल Box Office Collection है वो एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो जाएगा। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में दो सौ अट्ठारह करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करती हुई हमें नजर आ रही है और फिल्म Box Office पर अभी तक चार दिनों में ही सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन ओ माय गॉड 2 या फिर Gadar 2, आपको इन दोनों में सबसे ज्यादा फिल्म कौन सी ज्यादा पसंद आई है कमेंट में जरूर बताइएगा।